नमस्कार दोस्तों, एम एस Classes में आप लोग का स्वागत है और तहे दिल से स्वागत है। I hope है कि आप लोग अच्छे होंगे, सही सलामत होंगे और आप लोग की पूरी फैमिली भी अच्छे से होगी और आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो अच्छे से चल रहे होंगे। तो डेफिनेटली आज मैं आप लोगों को ये केस लॉ के बारे में बताऊंगा जो कि अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आया है। ये तलाक के ऊपर है, जो तलाक आप लोग समझ रहे हैं ना, तलाक का मतलब यही जानना है तो अभी मैं बताऊँगा सारी चीज़ें उसी तलाक के ऊपर है। क्या है बेसिकली मैं आप लोग को पहले चीज़ें बता दूँ कि अगर आप लोग नए होंगे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबा दे, वीडियो को लाइक करिएगा, जरूर करिएगा मेरे भाई, आप ही से मुझे मोटिवेशन मिलती है। मैं आप लोग की हेल्प करता रहूँगा, ऐसे ही करता रहूँगा जैसे करता आया हूँ। जैसे कि आज मैं बता दूँ, जो कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप judiciary लेवल से, जैसे P C S J Y, A P O हुआ और भी चीज़ें, या प्रेजेंट टाइम में आप LLB कर रहे हैं या लॉ करने वाले हैं, तो आप लोग के लिए बहुत अच्छा सेशन है। या advocate प्रेजेंट टाइम में आप हैं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छा मेरे भाई। क्या है ये एक सेशन मैं चालू किया हूँ अभी जो है, अभी पहले मैंने जो है फर्स्ट वीडियो आप उस पर डाला है, अब सेकंड मैंने जो है सोच रहा हूँ कि इस पर डालूँ। तो ये सेशन है आप लोग की केस लॉ की, जो इंपॉर्टेंट केस लॉ आएंगे जो है, चाहे सुप्रीम कोर्ट के हो, चाहे हाई कोर्ट के हो, चाहे जिस भी जो है आप लोग के स्टेट के हाई कोर्ट से फैसला कुछ भी आ रहा है, जो मुझे इंपॉर्टेंट लगेगा, जो आगे चल करके आप लोगों को अच्छा लगेगा, बढ़िया लगेगा, उस पर मैं फुल डिटेल में आप लोग को वीडियो के माध्यम से आपको समझाऊंगा। पहले क्या करता था मेरे भाई कि ग्रुप में आपको जो है शेयर कर देता था, लेकिन अब क्या है मैं सोच रहा हूँ कि एक अच्छे तरीके से उसे बढ़िया से आप लोग को जो है एकदम डिस्क्राइब करके जो है उसके जो है डिफिनीशन करके उसका डिफाइन करके बढ़िया तरीके से आपको बताऊँ, क्योंकि आप लोग को वैसे शेयर कर देता था तब भी आप लोग मुझसे पूछते थे कि सर ये कैसे हुआ, क्या है क्या नहीं। तो जब मैं आप लोग को पूरी तरह से वीडियो के माध्यम से बता दूंगा तब बहुत अच्छा लगेगा, आप लोग को लिए बेनिफिट होगा मेरे भाई। तो चलिए क्या है, तो हाई कोर्ट की बड़ी टिप्पणी तलाक से पहले जो है क्या कहा गया इसमें, हाई कोर्ट की जो है ये हाई कोर्ट का फैसला है, बहुत बड़ी टिप्पणी है। तलाक से पहले पति का घर छोड़ने वाली महिला दोबारा वहां रहने का अधिकार खो देती है। इसका मतलब क्या हुआ, जब अगर तलाक मतलब हो गया, अब वो घर छोड़ दी महिला, अब तलाक का मतलब ये मुस्लिम लॉ में होते हैं, अब हिंदू में आप, आप लोग कहेंगे तलाक, उसमें छोड़ छड़ुआ होता है, इसमें तलाक नहीं होते। अब उसमें क्या होता है, जो हिंदू जो मुस्लिम ला के मुस्लिम कैटेगरी के लोग होते हैं उनमें जो है कि तलाक होता है, ये बाउंड कर दिया जाता है। इसे तो फिलहाल जो है अभी उसके बारे में बाद में चर्चा करेंगे। क्या कहा गया तो पति जो है घर, देखिए पति का घर छोड़ने मतलब पति का घर छोड़ देती है औरत जब तलाक ले लेती है, जब शादी में भाई शादी हो जाती है, जब नहीं पटता सटता है तो उसमें से आप लोग जो है तलाक ले लेते हैं, जब सिंपल सा मतलब है। महिला दोबारा वहाँ रहने का अधिकार खो देती है, ये कहा गया है। अब देखिए इसका मतलब क्या है, इसका जो फुल डिटेल मैं आप लोग को बताऊंगा, तो लास्ट तक बने रहिएगा। देखिए क्या है मेरे भाई, बहुत मेहनत करके मैं बताता हूँ और बनाता भी हूँ आप लोगों के लिए ही मेरे भाई। देखिए क्या है, तलाक के लिए अपने पति का घर छोड़ने वाली महिला बाद में जो है ससुराल में रहने का अधिकार भी खो देती है, ये भी कहा गया है। देखिए, भले ही तलाक के खिलाफ उसकी याचिका घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005, महिला संरक्षण अधिनियम 2005 के तहत लंबित हो मेरे भाई, भले ही इसके जो है इस जो नियम बना है इसके अकॉर्डिंग हो, लेकिन फिर भी अधिकार खो देती है कहा गया। Bombay हाई कोर्ट की औरंगाबाद बेंच में यह फैसला सुनाया गया। औरंगाबाद Bombay हाई कोर्ट का ये फैसला और औरंगाबाद की बेंच बैठी थी तो उसमें सुनाया गया। बेंच मतलब तीन चार जजों की बेंच होती है, ऐसे नहीं एक जज बेंच नहीं होता मेरे भाई। अब बेंच मतलब ये मत समझिए कि कुर्सी वाला टेबल वाला बेंच, ये बेंच जो है बैठक होती है, उसे ही बेंच कहते हैं। देखिए आप लोग के जो इसमें जो आप लोग के के थे जस्टिस आप लोग के जज कौन थे, देखिए संडू संदीप कुमार, ये मतलब संदीप कुमार, सॉरी दोस्तों, जस्टिस संदीप कुमार सीमोर की बेंच के मामले में महिला की ससुराल पक्ष की याचिका को बरकरार रखते हुए निचली अदालत ने उसे उस आदेश को खारिज कर दिया जिसमें उसे अपने जो है घर में स्नान, शौचालय, बिजली वगैरह के उपयोग के साथ साथ निवास का पूरा अधिकार दिया गया था। इसमें कहा गया था देखिए घर, स्नान करने का मतलब जगह, घर में रहने का और शौचालय करने का सारी सुविधाएं, बिजली का भी सुविधा दिया गया था, निवास करने का भी सुविधा दिया गया था, उसी में रहते रहते सारी सुविधाएं दी गई थी। अब देखिए क्या है, उमाकांत देखिए बोदरे और उनकी पत्नी शोभा ने अतिरिक्त सेशन, सेशन जज उदगीर कोर्ट के फरवरी 2018 के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका दायर की थी। 2018 की ये चुनौती थी भरी याचिका ही इन्होंने कोर्ट में दायर किया था। कौन दायर किया था? उमाकांत बोदरे और उनकी पत्नी शोभा ने। कोर्ट ने उनकी जो है पूर्व बहु साक्षी बोदरे को निवास का अधिकार दिया था, जबकि उसने अपने पति सूरज बोडरे से तलाक ले लिया था। सूरज बोडरे से तलाक ले लिया था, उनका मतलब पति था। इस जोड़े की शादी जून 2015 में हुई थी, लेकिन एक साल बाद उनके बीच विवादों के बाद साक्षी ससुराल छोड़कर अपने माता-पिता के साथ रहने लगी। भाई जान रहे हैं आजकल के रेटकली मामला है, हो जाता है। आजकल तो हम जान रहे हैं कि दो महीना तीन महीना सही से चलता है, तो गांव में देखें हम कई जगह कि मतलब लोगों के बीच में जो है भाई मिसअंडरस्टैंडिंग रहती है, तो थोड़ा बहुत कुछ ना इधर से उधर इधर से उधर हो जाता है। अब ज़्यादा कोई टार्चर करेगा तो एक ही उपाय है कि तलाक ले लीजिए। अब देखिए क्या है, इसमें क्या कहा गया था, नीचे देखिए अभी। हाँ, निचली कोर्ट के फैसले को चुनौती बाद में नवंबर 2017 में एक जो है उदगीर मजिस्ट्रेट ने उन्हें वैकल्पिक आवास व्यवस्था करने के लिए दो हज़ार रुपये प्रति माह और अतिरिक्त पंद्रह सौ रुपये प्रति माह का अंतरिम रख रखाव का आदेश दिया था। अपनी याचिका में वरिष्ठ बोदरे दंपति ने निचली अदालत के आदेशों पर सवाल उठाया था, खासकर जब घर उमाकांत एच बोडरे ससुर के नाम पर था। मेरे भाई ये ससुर इनके हैं, था और तलाक जुलाई 2018 में मंजूर की गई। के खिलाफ साक्षी बोदरे की याचिका पहले हाई कोर्ट के समक्ष लंबित है, यह कहा गया। जस्टिस मोरे ने फैसला सुनाया कि घरेलू हिंसा अधिनियम के सेक्शन 70 के तहत निवास के अधिकार की अनुमति केवल तभी दो चीज़ों तभी दी जाती है जब महिला तलाक से पहले साझा पति के घर में रहती है। ऐसे में साक्षी बोदरे पहले के निवास आदेश का सहारा नहीं ले सकती, ये कहा गया, सिंपल सा मतलब। जब उनकी शादी हाई कोर्ट से पारित तलाक की डिक्री की ओर से देखिए भग कर की गई थी मैंने। अब क्लास मतलब अब इसके मतलब कोर्ट के माध्यम से नहीं थी, ये भग करके शादी मतलब वहाँ से कोर्ट के मामले से भग करके शादी ये की गई थी। और विशेष रूप से तब जब उन्होंने चार साल पहले ही अपने साझा घर को छोड़ दिया था, ये चीज़ें कहा गया। हम नीचे देखिए क्या है, तलाक से बहुत पहले छोड़ दिया था ससुराल, तलाक नहीं लिया था पहले ही छोड़ दिया गया था, वहाँ से ससुराल छोड़ दी थी। अब तलाक लेने के बाद अगर ससुराल छोड़ती तब कुछ ना कुछ उनका जो है गुंजाइश रहता। न्यायाधीश ने कहा इन परिस्थितियों में वह बेदखली को रोकने की राहत की भी हकदार नहीं है क्योंकि वह साझा घर के पोजीशन में नहीं है। अब घर के पोजीशन में ये साझा नहीं कर सकती। साक्षी बोदरे के वकीलों ने दलील दी थी कि तलाक की डिक्री को उनकी अपील में इस आधार पर चुनौती दी गई थी कि धोखाधड़ी से प्राप्त किया गया था और याचिका अदालत के समक्ष लंबित है। ये चीज़ें कही गई थी कि याचिका जो है कोर्ट के मतलब अदालत के जो है ये याचिका सही नहीं है, ये इसे लंबित मतलब ये इससे हट करके है। भाई जब आप लोग समझ सकते हैं, जब आप तलाक नहीं लिए हैं या उस घर, तो अब उससे पहले आप घर छोड़ दे रहे हैं तो कहाँ का राइट रहेगा। अगर आप लोग आप घर पे रह करके वहीं पर हुई होती तब तलाक होता, तब आपके राइट रहता, तब आप आधा थोड़ा बहुत कुछ पा ही भी जाती। तो यही सब कहा गया इसमें मेरे भाई। तो I hope है कि समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक करिएगा। ऐसे ही मैं सेशन चलाने वाला हूँ, ये सेकंड सेशन है, ऐसे ही आप लोग की क्लास चलती रहेंगी। एक प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, उस प्लेलिस्ट को जाके विजिट करके देखिएगा। हर एक कोई भी फैसला आता है, कोई भी चीज़ होती है, चाहे हाई कोर्ट हो, चाहे दुनिया का कोई सुप्रीम कोई हाई कोर्ट हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट इंडिया का हो, तो सारी चीज़ें मैं बताता रहूँगा। अब बाहर के भी, विदेश के भी जो है कुछ मामले अगर आएंगे इंटरनेशनल लेवल पे तो मैं आप लोगों के बीच में शेयर करता रहूँगा। बाकी तो इंडिया के तो सारे मामले तो शेयर करता ही रहूँगा। तो thank you, tata, take care, bye bye, best of luck. अब हम लोग लेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ, नेक्स्ट सेशन के साथ। तो तैयार रहे मेरे भाई। Thank you.